कलर देखिए भटूरों का, कितने अच्छे से ये फूले हुए हैं और कितने क्रिस्पी हैं ये, और अंदर से उतने ही सॉफ्ट। तो गाइस, पिछले वीडियो में हमने chole तो बना लिए, अब हम बनाने जा रहे हैं bhature. प्रॉब्लम क्या आती है bhature के साथ कि जब हम घर में bhature बनाते हैं तो या तो उसकी शेप अच्छे से नहीं बन पाती, या वो फूल नहीं पाते, या अगर वो फूलते हैं तो वो तेल बहुत पी लेते हैं। लेकिन आज जो रेसिपी हम यूज़ करने वाले हैं भटूरों के लिए वो इंस्टेंट रेसिपी है। मतलब इसके लिए आपको ज़्यादा देर पहले पेड़ा मार के, आटा मार के रखने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ 2 घंटे पहले भी अगर आप bhature का आटा लगाएंगे तो भी आप पा सकते हैं परफेक्ट फूले हुए bhature. तो bhature तभी फूलेंगे आपके अगर इस रेसिपी को आप एंड तक देखेंगे और कोई भी ट्रिक नहीं मिस करेंगे। तो चलिए bhature बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे मैदा 400 ग्राम, सूजी या सेमोलिना 5 बड़े चम्मच, कर्ड 150 ग्राम, देसी घी के 2 बड़े चम्मच, 1 चम्मच नमक और हमारा सीक्रेट इंग्रेडिएंट इनो के 2 सैशे। अब आप एक बड़ा स्टील का बोल या एक परात लीजिए और उसके अंदर हम डालेंगे मैदा। मैदा डालने के बाद हम इसमें डालेंगे सूजी और सूजी डालने के बाद हम इसमें डालेंगे नमक। अभी हम तीनों को अच्छे से आपस में मिक्स कर लेंगे। पहले हम अपने सब सूखे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे आपस में, ताकि नमक और सूजी मैदे के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर इसमें हम डालेंगे दही और दही के बाद इसमें हम डालेंगे देसी घी। अब दही और देसी घी को हम अपने मैदा और सूजी के मिक्सचर में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपके हाथ की जो गर्मी है और जो आपकी बॉडी हीट है उसी से ही आपका जो देसी घी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और पूरे डो के अंदर मच जाएगा। अगर आपने कड़ा या बैंगल पहनी हुई है तो कृपया उसे हटा लें, क्योंकि उसमें डो फंस सकता है। पानी के बगैर हम पहले से अच्छे से आपस में गूंद लेंगे और फिर हम इसमें डालेंगे इनो आखिर में, सबसे लास्ट में।
अब आपको अपने आटे के अंदर धीरे धीरे पानी डालना है और एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि ये आटा जितना नरम और जितना ही गुदगुदा इसको आप गूंदेंगे उतने ही भटूरे आपके अच्छे फूलेंगे। तो ये आटा थोड़ा स्टिकी होने वाला है, तो इसलिए आपको इस पर काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी इस आटे को अच्छा टेक्सचर देने के लिए। अपने हाथ की तली को या अपने हाथ की पाम को यूज़ करते हुए आपने इस आटे को अच्छे से गूंदना है। जितनी ज़्यादा आप इसको अच्छे से गूंदेंगे उतना ही अच्छा इसके अंदर फर्मेंटेशन प्रोसेस बनेगा। और जैसे ही आपका डो और आटा तैयार होने वाला हो तब हम इसमें थोड़ा सा तेल डाल के इसको अच्छे से एक बार दोबारा मल देंगे ताकि ये तेल अच्छे से इस आटे के अंदर समा जाए। अब हम एक गीले कपड़े या एक गीले डस्टर की मदद से अपने डो को या अपने आटे को अच्छे से कवर करके ढक देंगे ताकि अब इसमें फर्मेंटेशन हो सके। कम से कम 1.5 घंटे के लिए हमें अपने आटे को रेस्ट करवानी होगी। फर्मेंटेशन के बाद अब हम अपने आटे को अपने हाथ में लेंगे और उसके बाद अपने अंगूठे से और अपनी पहली उंगली के बीच में से ये आटे की लोई या आटे की बॉल्स को हम स्क्वीज़ करके बाहर निकालेंगे। इससे जो टेक्सचर मिलेगा पेड़े को वो बहुत स्मूथ होगा और उसमें कोई भी क्रैक्स नहीं होते। अगर आपके पेड़े में क्रैक्स रह जाएंगे तो उससे आपका Bhatura अच्छे से नहीं फूलेगा। अब पेड़े को बेलने से पहले हम उस पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे और उसको हाथ से थोड़ा सा सहलाकर बाद में हम उसे एक ही तरफ बेलेंगे, एक लंबे ओब्लॉन्ग या एक ओवल शेप के अंदर। बेलने के बाद आपको इसको ध्यान से खींचकर उठाना है और खौलते हुए गरम गरम तेल के अंदर ही आप इसको डालें, क्योंकि जितना तेल गर्म होगा उतना जल्दी उतना बढ़िया आपका Bhatura फूलेगा। अब जैसे ही आपका Bhatura गरम गरम तेल में जाएगा तो इनो अपना रिएक्शन शुरू कर देगी और CO2 bubbles को रिलीज़ करना शुरू कर देगी, जिसके कारण सेकंड्स के अंदर ही आपका Bhatura एकदम बढ़िया तरीके से फूल जाएगा। तो देखिए कितने बढ़िया तरीके से अब आपका Bhatura फूल कर अच्छे से बन चुका है। तो चलिए अब देर किस बात की, आपके छोलों के लिए बढ़िया से भटूरे बनकर अब तैयार है और आप चने भटूरे को एंजॉय कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ और मेरे वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए और प्लीज़ अपने वैल्यूएबल कमेंट्स कमेंट सेक्शन में जरूर डालिए, क्योंकि आपका फीडबैक मेरे लिए बहुत वैल्यूएबल है। और अगर आप चाहते हैं कि कोई डिशेस मैं फ्यूचर में कवर करूं तो प्लीज़ वो कमेंट सेक्शन में उनको मेंशन कीजिए।